पे बैग पैक हो गया है, ये भी बैग पैक हो चुका है और यहाँ पे सारे बोरी में पैक हो गया है। दोस्तों गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता आप लोग अच्छे होंगे। charu beti block पे आप सभी का फिर से स्वागत है। तो दोस्तों एक दिन गैप करके हम ब्लॉग अपलोड कर रहे हैं। कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि ब्लॉग डालें ना डालें। ऐसे तो पर डे ब्लॉग डालते हैं Sona charu vlog YouTube channel पे, लेकिन इसके बारे में सोचने के लिए मेरे पास कुछ टॉपिक नहीं था, जिसके वजह से हम ब्लॉग अपलोड नहीं कर रहे थे। तो फाइनली आज आप सभी को हम कुछ इम्पोर्टेंट बात बताएंगे और ब्लॉग को भी कंटिन्यू करेंगे और ब्लॉग पूरा करके डालेंगे भी। तो वो बातें क्या हैं सो आप सभी को हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। आप सभी देख रहे होंगे कि इस तरह से हमने आंगन में बना दिए हैं, काफ़ी ज़्यादा बड़ा, एकदम इतना बड़ा। और बोले थे कल वाला ब्लॉग में कि प्यारा सा आम है तो इसके वजह से घोर दिए हैं, और ये क्यों घोरे हैं वो भी आप लोग जान रहे होंगे जो मुझे फॉलो करते हैं। तो दोस्तों आज के बाद ये आंगन और ये आम का पेड़ और ये मेरा ये किचन सारा छूट जाएगा। दोस्तों मैं इसलिए ऐसा बोल रहा हूँ क्योंकि हम लोग आज रात बस यहाँ रुकना है। मेरा प्यारा गांव आज से छूट जाएगा और मेरा जो भी अपना घर है, अपना किचन है, अपना दरवाज़ा है, अपना आंगन है, सारे कुछ छूटने वाला है। आज बस आज की रात से छूट जाएगा। तो यही थोड़ी सी था इम्पोर्टेंट बात आप सभी शेयर करना चाहिए। हम छोटी से छोटी बात आप सभी के साथ में शेयर करते हैं ब्लॉग के हिसाब से। और Sona charu vlog वाला में भी जहाँ अपलोड करते हैं वहाँ भी सारे कुछ छोटी सी छोटी पॉइंट रिकॉर्ड होती है और सारे बात शेयर किया जाता है। तो हम इस पे डालेंगे। बाकी बात चारू की मम्मी क्या ब्लॉग बनाती है वो समझेगी, उसका बनाने का कुछ तरीका अलग है। तभी फ़िलहाल वो अपना ये सब काम कर रही है, खाना बनाने जा रही है, शाम हो रहा है, सारे लोग उदास हैं। हम ना अपना किचन छोड़ के जाएंगे, जैसा भी है प्यारा है, अपना घर है तो छोड़ के जाना पड़ेगा। और अपना आंगन तो छूट ही रहा है, साथ ही साथ अपना गांव छूट रहा है, मम्मी बाबू सारे लोग छूट जाएंगे। आप लोग को बताए थे हम पहले वाला ब्लॉग में कि बिहार तरफ हम जाएंगे <laughs> कमाने। एक यूट्यूबर के ज़िंदगी ऐसा नहीं है कि अचानक से सक्सेस मिल जाती है। हाँ, बट कुछ ना कुछ तो हेल्प ज़रूर मिला यूट्यूब की वजह से, जिसके बदौलत हमने बहुत सारे काम किए। उसका एक प्रॉपर वीडियो बनाएंगे कभी ना कभी, जब टाइम मिल जाएगा। यहाँ से हम लोग बिहार शिफ्ट हो जाएंगे तब, और वहाँ पे कुछ मज़े करने या पिकनिक मनाने या क्या बोलते हैं ट्रैवलिंग करने, ऐसा हम लोग नहीं जा रहे हैं कहीं। बड़े बड़े यूट्यूबर सब जाते हैं, वैसा नहीं, कमाने जा रहे हैं, वहाँ काम करके खाने जा रहे हैं, अपना किसी से पैसा लिए हैं उसको चुकता करने जा रहे हैं, इस टाइप से। तो क्या बोलें आप सभी से, यही सब मिस हो रहा है काफ़ी ज़्यादा। तो ब्लॉग हम शूट कर ले रहे हैं। ऐसे भी कोई एज ए मेमोरी के लिए घर को शूट कर लेता है, अपनी मम्मी पापा का फ़ोटो खींच लेता है, कहीं कहीं का भी हर तरह का सीन ले लेता है। जैसे अभी ये पीला मेरा सरसों बारी खूबसूरत दिख रहा है तो इसको ले लेता है। तो हम ब्लॉग के हिसाब से अपलोड कर लेंगे तो बहुत दिन तक रह जाएगा। और बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि आपका मतलब छोड़िए सब पर्सनल है, बाद में बताएंगे। बाकी बात अभी मेरा ब्लॉग इसी तरह से रहेगा। आज चारू की मम्मी क्या क्या बनाती है अभी लास्ट नाइट, लास्ट रात आज जो भी बनेगा अभी साथ में शेयर करेंगे हम। अभी आग जला रही है फ़िलहाल। और मेरे प्यारी चारू बेटी को तबीयत थोड़ा ख़राब है, सर्दी पकड़ा हुआ है, सुला दिए हैं यहाँ पर ढक के इसको, आराम से सो गई है। अभी फिर थोड़ा थोड़ा रो रही थी, सर्दी काफ़ी ज़्यादा पकड़ लेता है जल्दी जल्दी, इसी तरह से होता है। चाय पीने के लिए मानती नहीं है। परसों वाला ब्लॉग में देखे होंगे कि पूरा एकदम चाय ढका ले लेके पी रही थी। बस यही बात। आज मेरा चेहरे पे खुशी नहीं दिख रहा होगा आप सभी को, क्योंकि होता ही ऐसा है, किसी को छोड़ के जाना पड़ेगा या कोई चीज़ मिस हो रहा होगा तो काफ़ी ज़्यादा दिल में तकलीफ होता है, दर्द होता है। लेकिन फिर भी हंस रहे हैं क्योंकि मम्मी जो है ना रोने लगेगी, अभी से ही हम लोग ऐसा हो जाएंगे, तो इसलिए अभी अच्छे से खाएंगे पिएंगे साथ में। उसके बाद जो भी होगा सुबह होगा। सुबह हम लोग का एकदम जस्ट एकदम जल्दी तीन चार बजे से ही काम स्टार्ट हो जाएगा ट्रैवलिंग के लिए, निकलने के लिए। तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल वाला बात है। आप सब दुआ कीजिएगा अच्छे से पहुंच जाए, प्रे कीजिएगा, बस यही है आप सभी से दुआ। और बाकी बात यहाँ पे आएंगे हम लोग छः महीना के बाद इस किचन से में मिलेंगे और यह मुलाकात करवाएंगे अपना घर में अपने साथ में। तो अभी बस इतना ही, आगे क्या होता है और देखते हैं। तो आप सभी को विश्वास नहीं होगा या होगा, जितना विश्वास करते हैं मुझे पता है। अच्छे अच्छे कमेंट भी आते हैं, व्यूज भी अच्छे आते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है, दिल के सुकून लगता है कि आप लोग थोड़ी बहुत सपोर्ट करते हैं ज़रूर। मुझे तो ही कम से कम दो सौ लोग तो देखते हैं, इतना बहुत मोटिवेट मिलता है। लेकिन हकीकत दिखाते हैं हम। देखिए यहाँ पे बैग पैक हो गया है, ये भी बैग पैक हो चुका है और यहाँ पे सारे बोरी में पैक हो गया है। आप सब समझ सकते हैं बोरा में पैक हो गया है तो क्या क्या सामान डाला होगा उस पर काफ़ी ज़्यादा। और अभी ये सब कंबल है ना, तो रात को सोने के लिए है। डबल तिबल हम लोग पास नहीं है, इस वजह से अभी पैक नहीं हुआ है। सुबह तीन बजे उठेंगे और सारे को पैक करेंगे बोरी में। एक बोरा वाला दुकान वाला से बात की है, बड़ा सा बोरी देगा, वो सारे को डालेंगे यहाँ से। उसके बाद सुबह सुबह एकदम जल्द निकलेंगे। बाकी बात अभी तो इतना ही, खाने का तैयारी हो रहा है। और पूरा घर इस तरह से है, प्लास्टर वगैरह कराना है ना, काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। पैसा काम करना कमाना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। देख रहे हैं इस तरह से हम लोग का घर देखते होंगे अक्सर इसी तरह से रहता है है। तो अभी शाम का लगभग साढ़े पाँच बज गया होगा और मौसम इस तरह से हो गया है पूरे शाम शाम का मौसम में एकदम पूरा अच्छा मौसम। अभी के टाइम में अच्छा कैमरा भी होता है क्योंकि जो सूरज का रोशनी होता है ना चारों तरफ से ये फोकस नहीं मारता है, तो अच्छा कैमरा भी आता है। और अब हम लोग का भी खाने में बन रहा है, यहाँ पे देखिए पे तेल वाला कढ़ाई, चा, चावल है इसमें, बासी भात है।
तेल वाला कढ़ाई,
तो बोल रहे हैं कि नहीं बिकना है, इसी के लिए हम लोग दर बदर भटकते हैं।
दिन वाला।
और इतना ही सही खाना के लिए कमाना भी पड़ता है। बाकी बात तो शौक का साइड में रखिए, लेकिन खाना इम्पोर्टेंट है। इसीलिए यहाँ पे अभी खाना जो बचा हुआ है उसको बोल रहे हैं चार मम्मी के भुंजाई कर दीजिए। फ्राई हुआ चावल मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, भात एकदम काफ़ी ज़्यादा धुआं उड़ रहा था बहुत जोर से, तो अभी जल गया है अच्छे से। और टमाटर वगैरह ला रहे हैं, अच्छे से फ्राई कर देंगे। बस इतना ही खाएंगे, खाना खाने का मन नहीं कर रहा, इतना सा खाएंगे तो खाएंगे, उसके बाद सो जाएंगे, नींद भी नहीं लगेगा ज़्यादा। तीन बजे उठना जो है।
और पूरा डाल रहे हैं। एक ही प्याज डालिए, मम्मी को रहने दीजिए,
हाँ तो रहेगा, तो हम सब्जी के लिए रह...
फिर फिर मम्मी कहाँ जाएगी पैसा कमाने खरीदने। हम ही लोग को वहीं से फिर पैसा वैसा का मैनेज करना होगा सारे कुछ मम्मी के लिए, बाबू के लिए और घर में कुछ कुछ काम के लिए भी। बहुत ही मुश्किल है, सारा कुछ देखना पड़ता है, मैनेज करना पड़ता है, वहीं से करेंगे। ऐसा नहीं पहली बार जा रहे हैं, पहले भी हम लोग जा चुके हैं, लेकिन एक साल से नहीं देखे होंगे कहीं जाते हुए। अभी बन रहा है ये सब। तो हम लोग का खाना नहीं बना, अब भुंजाया भी नहीं और चारू उठ गई। आओ गोदिया आजा। देख रहे हैं इसका मुंह पूरा फूल गया है, सर्दी से इस तरह से हो गई है। सो के भी उठी है जस्ट। और एक मतवार है ना, हल्ला इतना कर रहा है ना, बहुत गुस्सा लगता है हमको, लेकिन क्या करें, इसीलिए चारू उठ गई। खाना बन रहा है बेटा, देखो भात भुंजा रहा है, यहाँ पे प्याज डला गया है, मिर्चा डला गया है, सारे कुछ डला गया है। चारू खाएगी ना? नहीं खाएगी? खाएगी कि नहीं? नहीं नहीं खान दो, गोदी ली है ना, वो पगला समझ रहा है उसको, एक मतवार है वो, बहुत हल्ला करता है। यही सब तो होता है झारखंड का आदिवासी का जिंदगी, इसीलिए तो बर्बाद रहते हैं। जब भी बासी भात बच जाता है तो थोड़ा सा इस तरह कर लेते हैं और खा लेते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में भी और मज़ा आता है। का चारू? चारू तभी जरूर खाएगी थोड़ा सा। कैसे मुंह कर रही है बार बार। अभी जब सो के उठी और बच्ची लोग जब सो के उठते हैं ना तो काफी परेशान करते हैं ना चारू। चलो मम्मी पास जाने खोज रही है, जाएगी? जाओ
सर्दी है तो नहीं रह रही है।
जाओ, सर्दी हो गया है। हम्म
पादो तो बापे। हाँ एने एने
अब दूध पीने के लिए होगी, भुंजा जाएगा थोड़ा देरी में।
कैसे ऐसे
तो हम लोग का फोरन जो है अच्छे तरीका से हम फ्राई कर दिए हैं। चारू मम्मी पे नहीं बन रहे, ऐसे कर दिए हैं, थोड़ा थोड़ा चिटक रहा है। चावल किस तरह से फोड़ लेना है और डाल देंगे।
ढेला ढेला रखा है ना,
घर का चावल है दोस्तों, अब जो कुटाए हैं ना वो वाला चावल है।
नया चावल
चलिए लटक रहा है, डाल रही है सोना जी और हम चला रहे हैं क्योंकि चारू गोदी में हो गई ना, सबको डालने देते हैं, उसके बाद पलटेंगे। ऐसे हमको चलाने भी नहीं आता है सही से, गिरा देंगे ऐसा लगता है। चलिए इस तरह से करते हैं। नमक तो हो जाएगा,
थोड़ा सा और डालेंगे।
तो दोस्तों खाना भुंजा के पूरी तरह रेडी हो गया और हम उतार के अंदर लेके जा रहे हैं। यहाँ पे रख देंगे, थोड़ी देरी के बाद ही खाएंगे। इसको ढक के रख देंगे अच्छे से। थाली किधर है, दूसरा थाली ढक देते हैं, ये वाला थाली ढक देंगे, अच्छे से ढक देंगे इस तरह से। और दोस्तों इस ब्लॉग को हम इतने ही रखेंगे क्योंकि खाना अभी खाएंगे नहीं, थोड़ी देर बाद खाएंगे। अभी काफ़ी ज़्यादा टाइम है ना, देख सकते हैं इस तरह से। शाम तो हो गया है, बॉल भी बाल दिए हैं, लेकिन इतना है तो अभी नहीं खाना वाना खाएंगे। बस आज का ब्लॉग मेरा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।